नमस्कार, Disclosure With Vinod में आपका स्वागत है और आज डिस्क्लोज करेंगे डॉक्टर ताहिर चौधरी जो प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी और मूल रूप से ये एसटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। स्वागत है ताहिर जी। गले की फांस बन गई है आपके लिए। शीतकालीन सत्र में सौ फीसदी तय है कि पहाड़ी ट्राइब्स को एसटी का दर्जा मिलना है और आज ये भी तय हो गया कि नौ सीटें जो हैं एसटी कम्युनिटी के लिए जम्मू कश्मीर में रिजर्व भी रखी गई हैं। और मुसीबत इसलिए आपके लिए होगी क्योंकि आप एक कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं और पहाड़ी ट्राइब को जब एसटी का दर्जा मिलेगा, स्वाभाविक सी बात है आपकी जो कम्युनिटी है रिएक्ट करेगी, रिजेंटमेंट शो करेगी।
देखिए विनोद जी, जहाँ तक गुज्जर कम्युनिटी की बात आती है, मुझे नहीं लगता कि जम्मू कश्मीर में इसके ऊपर कुछ रिजेंटमेंट की बात आएगी। जहाँ तक प्रधानमंत्री साहब की बात की जाए, होम मिनिस्टर साहब की बात की जाए, उन्होंने कमिटमेंट किया जम्मू कश्मीर एसटी कम्युनिटी के साथ कि आपका जितना भी परसेंटेज है उसको बिल्कुल नहीं छेड़ा जाएगा, चाहे जॉब्स में हो, चाहे कॉलेजेस में हो, चाहे प्रोफेशनल कॉलेजेस में हो, चाहे पॉलिटिकल रिजर्वेशन में हो। जहाँ तक पहाड़ी समुदाय की बात आती है, उनका हम welcome करेंगे। बहुत पुरानी डिमांड थी उनकी, बड़े पुराने टाइम से वो लोग संघर्ष कर रहे थे एसटी का दर्जा लेने के लिए और देर आए दुरुस्त आए, उनको मिल गया, अच्छी बात है। और जहाँ तक बात आती है, आप जो सोच रहे हो वो चीज़ें नहीं होंगी, लेकिन कुछ ऐसे परसेंटेज लोग जम्मू कश्मीर में हैं जो इस चीज़ को डिस्टर्ब करने की कोशिश करेंगे, लोगों को गुमराह करने की कोशिश करेंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता होने के नाते मैं आपके चैनल के माध्यम से ये चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि गुज्जर समुदाय के लोग, चाहे उसमें गुज्जर हों, बकरवाल हों, जितने भी हों, उनको किसी को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब प्रधानमंत्री साहब और होम मिनिस्टर साहब किसी चीज़ के ऊपर वादा करते हैं और वो अपने वादे के ऊपर बिल्कुल पूरी तरह से उतरते हैं। उन्होंने बार बार इस चीज़ के लिए कहा कि बिल्कुल घबराने की बात नहीं है, आपका कोई भी जो आपका परसेंटेज है उसको डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा।
जी, लेकिन डॉक्टर साहब आप पर दायित्व बन जाता है, आपको इस दायित्व का निर्वाह करना होगा। आपने खुद ही कहा कि कुछ हर एक कम्युनिटी में कुछ ब्लैक शीप्स होती हैं जो माहौल को बिगाड़ने की कोशिश करती हैं। आप बीजेपी से ताल्लुक़ रखते हैं, कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं और आप पर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा तायद हो जाती है।
देखिए, पार्टी की तरफ से इस चीज़ को बड़ी सीरियसली लिया जा रहा है, इस इशू को।
जी।
हमारी अभी रिसेंट एक दो बार मीटिंग्स हो चुकी हैं पार्टी हाईकमांड में और इस चीज़ को हम बड़े अच्छे ढंग से हैंडल करेंगे। मुझे नहीं लगता कि जम्मू कश्मीर में हम कुछ ऐसा डिस्टर्बेंस होने देंगे। जो लोग भी डिस्टर्बेंस करने की कोशिश करेंगे उनको समझाया जाएगा और आवाम को एक जो ओपन मैसेज जाएगा मीडिया की तरफ से, प्रधानमंत्री साहब की तरफ से, होम मिनिस्टर साहब की तरफ से, हमारी जम्मू की हाई कमांड की तरफ से, रविंदर रैना साहब 24 घंटे गुजर गुजरों के बीच में रहते हैं, पहाड़ियों के बीच में रहते हैं और उनका भी जब मैसेज बीच में जाता है तो हम लोगों को जोड़ने की बात करते हैं, लोगों को तोड़ने की बात नहीं करते। जो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं उनके आप उनके पॉलिटिकल पार्टीज़ के भी आप हालात देख रहे हो, उन लीडर्स के भी हालात देख रहे हो। हमें देश को जोड़ना है, भारत को जोड़ना है, आगे बढ़ना है और सबको साथ लेके चलना है। और मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ ऐसी कुछ ऐसी दुविधाएं आएंगी।
देखिए, सरकार की तरफ से बहुत कुछ किया गया है जिसको कैश करने की भी ज़रूरत है। जैसे आपके कम्युनिटी के एक सदस्य को राज्यसभा का सदस्य बनाया गया है, फॉरेस्ट प्रोटेक्शन एक्ट पूरी तरह से लागू किया गया है और बहुत सारी और भी इकदामात किए गए हैं, लेकिन उसको प्रॉपरली लोगों तक नहीं पहुंचाया जा रहा है, कम्युनिटी तक। वो मेरे ख्याल में आपकी ड्यूटी बनती है।
देखिए, सत्तर साल में जो एसटी कम्युनिटी के लोगों के हालात थे, जम्मू कश्मीर की मैं बात करूंगा, बहुत बुरे हालात में कम्युनिटी थी। अगर आप पहाड़ी क्षेत्र में जाते हो तो लोगों के रहने सहने का तरीका बड़ा बड़ा प्रॉब्लम थी। हर चीज़ में उनको पानी की प्रॉब्लम होती थी, बिजली की होती थी, रहने की होती थी, घर पे छत नहीं था, बारिश आती थी, कहाँ जाना है। तो जो प्रधानमंत्री साहब के जो प्लानिंग थी, जो सोच थी पूरे भारत देश को लेके और स्पेशली जम्मू कश्मीर को लेके, उस सोच की अगर बात की जाए, उसमें आवास योजना की अगर बात की जाए तो जम्मू में मुझे लगता है जितने डिस्ट्रिक्ट्स में आ, हमारी कम्युनिटी के लोगों को घर मिले हैं, इतने पूरे हिंदुस्तान में नहीं मिले होंगे। पुंछ की बात की जाए, हज़ारों की तादाद में घर बने हर जगह पे, किसी भी डिस्ट्रिक्ट की फार फ्लंग एरिया की बात करो, इवन ज़ीरो लाइन बॉर्डर पे भी जो गुज्जर समुदाय के लोग रहते हैं, जिनके सर पे छत नहीं था, उनके सर पे आज की टाइम पे छत है, उनके घर में पानी आता है, उनके घर में टॉयलेट है, उनके घरों में हर किसी के पास आयुष्मान का कार्ड है, उनको राशन मिलता है। ये छोटी बातें नहीं हैं, बहुत गहरी सोच है और बड़ी दूर की सोच है प्रधानमंत्री साहब की, इन पिछड़े हुए दबे कुचले हुए लोगों के लिए सोचना। और जिस तरह से वो सोच रहे हैं, मुझे लगता है कि आने वाला जो टाइम है भारत देश का, बड़ा मजबूत देश सामने निकल के आहिस्ता आहिस्ता आएगा। और जब नीचे दबे कुचले हुए लोग जब ऊपर आते हैं आहिस्ता आहिस्ता, आपने देखा पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो रही है, कॉलेजेस में उनको एडमिशन्स मिल रही हैं, हर जगह इन बच्चों के लिए किया जा रहा है आने वाले टाइम पे। तो ये एक अच्छा फ्यूचर है भारत देश का, जो मुझे लगता है कि 2014 से लेके आज तक साढ़े नौ साल में हम देख रहे हैं। और आने वाला जो 2024 का इलेक्शन होगा, उसमें ये लोग समझते हैं, लोग पढ़े लिखे लोग हैं, समझते हैं कि सही क्या है, गलत क्या है, कौन सच्चे वादे करता है, कौन झूठे वादे करता है, ये लोग देश की जनता जान चुकी है। उसका हाल ही में आपने तीन राज्यों का रिजल्ट भी देख लिया। तो ये चीज़ें पॉजिटिव चीज़ें हैं। प्रधानमंत्री साहब की सोच को हम सलूट करते हैं। जो जो चीज़ें प्रधानमंत्री साहब लाल किला से उन्होंने कही, वो सारी चीज़ों के ऊपर खरा उतरे हैं और उनकी गारंटी है। पहला प्रधानमंत्री है देश का जो साढ़े नौ साल के बाद उनकी एक वैन है जिस पे डिस्प्ले हैं प्रोजेक्ट्स के, डेवलपमेंट के, और वो हर शहर में, हर चौक में, हर जगह जाते हैं और लोगों से सवाल किया जाता है कि बताओ आज भी अगर किसी की कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है तो वो लेके आओ।
जी।
एडमिनिस्ट्रेशन उस चीज़ को हैंडल कर रही है और ऑन स्पॉट उन इश्यूज़ को रिजॉल्व किया जाता है।
लेकिन डॉक्टर साहब मान लिया जाए बहुत कुछ किया है और सोच भी बड़ी ऊंची है और राज किले, लाल किले से वो जो बोलते हैं उस पर अमल भी किया जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी प्रोटेस्ट क्यों होते हैं? जब मुझे पता है कि रजौरी और बारामूला में रैली हुई थी, उसके बाद से पहाड़ी ट्राइब्स ने अलग से जुलूस निकाले थे, गुज्जर बकरवाल ने अलग से जुलूस निकाले थे। अगर इतना कुछ किया है तो रिजेंटमेंट का कारण क्या है?
मैं, मैंने विनोद जी आपसे पहले ही बात शेयर की कि हमें जोड़ने की बात करनी है, सबको साथ लेके बात कर, चलने की बात करनी है। जब तक सबको साथ लेके नहीं चलेंगे, प्रधानमंत्री साहब की ये भी बात है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, जब ये चीज़ों के ऊपर अमल नहीं किया जाएगा तो जम्मू कश्मीर तरक्की की राह पे जिस तरह से चल रहा है और हमारी स्पीड बढ़ेगी और पेस बढ़ेगी। और मैं कहता हूँ वही आप जो कह रहे हो कि कुछ काली भेड़ें हैं बीच में, कुछ ऐसे एक दो परसेंट लोग हैं, ज़्यादा लोग नहीं हैं, और कुछ पॉलिटिकल लीडर्स ऐसे अपोजिशन के लोग हैं जो लोगों को गुमराह करते हैं और लोग उनकी बातों में आते हैं। ये चीज़ें हमें क्लियर करने की ज़रूरत है और ये चीज़ें बहुत जल्दी क्लियर होंगी। ऐसा कुछ नहीं होगा, लोग पहाड़ी भी एक साथ चलेंगे, गुज्जर भाई भी एक साथ चलेंगे और इस चीज़ का हम सेलिब्रेशन भी करेंगे। और मुझे नहीं लगता कि जिस तरह से आपके दिल और दिमाग में चीज़ें चल रही हैं वैसी चीज़ें सामने आएंगी, वो चीज़ों को सामने नहीं आने दिया जाएगा।
गुज्जर बकरवाल समुदाय ये कहता है कि पहाड़ी ट्राइब्स जिनको ये एसटी का दर्जा देने जा रहे हैं वो वेल ऑफ हैं, असर रसूख है उनके पास, सरमायादार लोग हैं, वो डिजर्व नहीं करते हैं। दूसरा उनका कहना है कि भाषा के आधार पर कहीं भी रिजर्वेशन नहीं मिलता है।
नहीं देखिए, पहाड़ी का जो मैं बात कहूँगा, उनको पहले भी कहीं ना कहीं इस चीज़ के वो सिस्टम थे, उनके एएलसी होता था, आरबीए होता था, और चीज़ों से भी वो लोग आगे आते थे।
जी।
और सभी पहाड़ीज़ को आप वेल ऑफ नहीं कह सकते। पहाड़ीज़ भी बेचारे बहुत पिछड़े हुए हैं, ऐसी ऐसी जगहों पे रहते हैं। आप टूर कीजिए, मेरे साथ चलिए, मैं आपको दिखाता हूँ, आपको ये नहीं पता चलेगा कि ये गुज्जर परिवार के लोग हैं या पहाड़ी परिवार के लोग हैं। एक ही एरिया में रहते हैं, एक साइड पे वो रहते हैं, एक वो साइड पे वो रहते हैं। वो लोगों की भी देखिए, देश की हुकूमत के आगे मांगने में कोई शर्म नहीं है। और बड़े लंबे टाइम से वो लोग प्रोटेस्ट करते थे, उनकी डिमांड थी, सरकारें आती रहीं जाती रहीं, उनको गुमराह किया जाता रहा। लेकिन आज के टाइम पे पहाड़ी जितने भी लीडर्स हैं जम्मू कश्मीर के, वो समझ चुके हैं कि सच बोलने वाले लोग कौन हैं और गुमराह करने वाले लोग कौन हैं। उनको इस चीज़ का एहसास हो चुका है। और जो लोग इस टाइम पे बैकफुट पे जा रहे हैं अपोजिशन के लोग, वो लोग भी इस चीज़ को समझते हैं कि उन्होंने ये कभी नहीं सोचा था कि ऐसे हालात भारत देश में बनेंगे कि ये दिन हमें देखना पड़ेगा। ये बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं, अच्छा टाइम आ चुका है, देश आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है इसके लिए सबको आगे चलना चाहिए। उन लोगों को भी अप्रिशिएट करना चाहिए जब अच्छी चीज़ें होती हैं। हर चीज़ पे प्रधानमंत्री साहब पे उंगली उठाने से, भारतीय जनता पार्टी पे उंगली उठाने से, हमारे रविंदर रैना साहब पे उंगली उठाने से बात नहीं बनेगी। काम करना पड़ेगा, ज़मीनी सतह पे लोगों के साथ चलना पड़ेगा। मैं कहता हूँ जितनी भी उन्होंने लोगों को गुमराह किया है आज तक, इस चीज़ को वो लोग समझते हैं और उसका खमियाजा इस टाइम पे वो लोग भुगत भी रहे हैं।
लेकिन अगर सिचुएशन ऐसी बन जाएगी तो आप डिफ्यूज कैसे करोगे? आपके पास क्या रास्ता है?
देखिए जी, रास्ता हमारे कार्यकर्ता ज़मीनी सतह पे काम करता है।
जी।
हमारे रविंद्र रैना साहब एक ऐसा प्रेसिडेंट है हमारा जो 24 बाय सेवन पब्लिक के बीच में रहता है। आप देखते रहते हैं कहीं पे कोई खुशी होती है, गमी होती है, स्पेशली जब गम की कहीं पे बात आती है, दुख की बात आती है और पॉलिटिकल पार्टीज़ में अगर कोई लीडर है सबसे पहले उस परिवार के पास पहुंचता है तो वो रविंद्र रैना साहब है।
जी।
तो ये छोटी बात नहीं है, हर जगह पहुंचना, हर किसी के पास पहुंचना, ये नहीं देखना है कि ये कौन सी कम्युनिटी का है, कौन से रिलीजन का है, ये क्वालिटीज़ रविंद्र रैना साहब में है और हम लोगों को समझाएंगे, लोगों के बीच में रहेंगे। वाहिद देश की पार्टी एक भारतीय जनता पार्टी है जो पब्लिक के बीच में रहती है। ज़मीनी सतह पे लोगों को समझाने की बात की जाएगी और ये जो चीज़ें लोगों के दिलो दिमाग में चल रही हैं, इन चीज़ों को हम क्लियर करेंगे।
नहीं डॉक्टर साहब, अभी से शुरू कर देना चाहिए ये प्रोसेस।
देखिए ये प्रोसेस चल रहे हैं। देखिए देखिए देखिए
हाँ, किस तरीके से आप काम कर रहे हो, क्योंकि ये बड़ा जरूरी है, क्योंकि एक, एक सेक्शन आपसे नाराज हो गया तो आने वाले लोकसभा में ये आपको डेंट डाल सकता है। ये एक बड़ी बल्क में इनके वोट्स हैं कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में।
देखिए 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 विनोद जी, ये प्रोसेस चल रहा है। मैं आपको बताऊं, भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से ज़मीनी सतह पे काम करती है, बाकी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी उस ढंग से काम नहीं कर सकती है।
जी।
हम लोग काम कर रहे हैं, हमें एहसास है इस चीज़ का कि आने वाला टाइम पे अगर कुछ ऐसा होता है उसको कैसे लोगों को समझाना है, उन चीज़ों को लोगों तक मैसेज जा चुके हैं और लोग समझते हैं कि जो चीज़ें प्रधानमंत्री साहब ने और माननीय हमारे होम मिनिस्टर साहब ने, अमित शाह साहब ने कही हैं, वो चीज़ें पत्थर पे लकीर होती हैं। गुज्जर समुदाय के लोगों को बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। प्रधानमंत्री साहब उनके साथ हैं, देश उनके साथ है और जम्मू कश्मीर का जो गुज्जर समुदाय है, मुझे लगता है एक वाहिद मार्शल कौम है जो हमेशा जम्मू कश्मीर में जब जब कोई ऐसी चीज़ होती है तो गुज्जर समुदाय के लोग सबसे आगे आपको नज़र आएंगे और ये चीज़ें ठीक रहेंगी, अच्छी रहेंगी, पॉजिटिव रहेंगी और ये लोग तरक्की करेंगे। तरक्की के रास्ते खुल चुके हैं 2014 के बाद इन लोगों के लिए।
लेकिन जब गुज्जर समुदाय के लोगों से हम बात करते हैं, उन्होंने कहा ना पहाड़ियों ने वोट डालना है और ना ही गुज्जर कम्युनिटी अब बीजेपी को वोट डालेगी, कहना उल्टा नुकसान में होंगे।
देखिए, नहीं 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 नहीं, ये बातें कहने की बातें हैं, जो लोग कहते हैं उन्हें मालूम है कि मीडिया पे आप ऐसी बातें कहोगे आपकी बातों को कोई नहीं सुनेगा। उन्हें मालूम है, अवाम को मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है, प्रधानमंत्री साहब पूरे देश के लिए क्या कर रहे हैं, जम्मू कश्मीर के अवाम के लिए क्या कर रहे हैं और लोग जानते हैं। उसका रिजल्ट आपने तीन राज्यों में देख लिया। वहाँ पे भी बहुत कुछ कहा जा रहा था, बहुत सारी बड़ी बड़ी बातें की जा रही थी जब रिजल्ट आया, क्योंकि अवाम सब कुछ जानता है। आज के सोशल मीडिया का टाइम है, हर किसी के हाथ में स्मार्टफोन है और हर कोई जानता है कि कौन सरकार क्या कर रही है, कौन सा मंत्री क्या कर रहा है, कहाँ पे क्या होता है, क्या नहीं होता है। आप झूठ नहीं बोल सकते हैं, सच बोलेंगे, पक्के वादे करेंगे, सच्चे वादे करेंगे और प्रधानमंत्री साहब की नेक नीयत की तरह अगर आप देश के अवाम के साथ काम करेंगे तो आपको कोई नहीं हरा सकता।
डॉक्टर साहब, पुंछ, रजौरी और वो जो अनंतनाग वाली सीट है उसमें डिसाइडिंग फैक्टर है ये गुज्जर कम्युनिटी और पहाड़ी कम्युनिटी।
मैं आपको गारंटी के साथ ये बात कह दूं, इंशाल्लाह जब वो टाइम आएगा सारी चीज़ें क्लियर होंगी विनोद जी। और चाहे गुज्जर कम्युनिटी के लोग हों, चाहे पहाड़ी कम्युनिटी के लोग हों, प्रधानमंत्री साहब को, भारतीय जनता पार्टी को दिलो जान से प्यार करते हैं। कुछ की मजबूरियां हो सकती हैं इस तरह के बयान देना कि ना वो वोट डालेंगे।
नतीजे बताएंगे आपको फिर जब रिजल्ट आएंगे ना।
बिल्कुल आपको आपको इस चीज़ का मालूम है, मैं पार्टी का वो प्रवक्ता हूँ, जब हमारी पार्टी की कहीं पे हार भी होती है तो सबसे पहले मैं ही बाइट देता हूँ, जब जीत भी होती है मैं बाइट देता हूँ। हम पीछे हटने वाले लोग नहीं हैं, हम उस परिवार के लोग हैं जो ज़मीनी सतह पे काम करते हैं और नेक नीयत से काम करते हैं। इसलिए हमें आवाम का मालूम है, चाहे जम्मू कश्मीर का आवाम हो, चाहे देश की 135 करोड़ जनता हो, वो मन बना चुकी है कि आने वाले टाइम पे किसका हाथ देश के ऊपर रहना चाहिए और प्रधानमंत्री साहब के हाथ की ज़रूरत है हमें। अगर हमें दुनिया में और आगे बढ़ना है, भारत का नाम और रोशन करना है, चाहे Sports हो, चाहे एजुकेशन हो, कोई भी फील्ड हो, हम आगे रहने के लिए अगर आना चाहते हैं तो प्रधानमंत्री साहब के लिए देश की दुआएं, 135 करोड़ जनता की दुआएं साथ हैं। 2024 का अब नतीजे देखिएगा, हम फिर सरकार बनाएंगे और जम्मू कश्मीर में भी बम्पर जीत के साथ हर जगह से हमारी सीट्स निकलेंगी।
लेकिन सवाल यह है कि जम्मू कश्मीर की परिस्थितियां कुछ और हैं, देश की परिस्थितियों को आप आंकलन कर सकते हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर की परिस्थितियां निहायत अलग से हैं।
नहीं नहीं नहीं, आज के टाइम पे देखिए देखिए आज के टाइम पे जो चीज़ आपके कहना चाहते हो और आप सोच रहे हो वो चीज़ें बदल चुकी हैं।
जी।
जम्मू कश्मीर के अवाम को सब कुछ एहसास हो चुका है, स्पेशली 370 जाने के बाद कश्मीर के क्या हालात होते थे, कश्मीर कितना टाइम बंद रहता था, स्कूल खुलते नहीं थे, कॉलेजेस खुलते नहीं थे। आपने शायद तीन दिन पहले उमर अब्दुल्ला साहब का बयान नहीं देखा रिजल्ट्स आने के बाद, उनके चेहरे के ऊपर परेशानी सामने झलक रही थी। तो बहुत सारे इश्यूज़ हैं इन लोगों के, बड़ी सारी दिक्कतें हैं, चाहे पीडीपी की बात करो, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करो, चाहे कांग्रेस की बात करो आप, तो चीज़ें बदल चुकी हैं। और जम्मू कश्मीर का आवाम अब आज़ाद रहना चाहता है, खुश रहना चाहता है। पहले गुलाम बन के जैसे रह रहे थे कश्मीर में लोग, कश्मीर का एक आम नागरिक परेशान था क्योंकि उनके बच्चे स्कूल नहीं जा पाते थे, कॉलेजेस नहीं जा पाते थे, सारी चीज़ें तो बंद रहती थी। फ्राइडे फ्राइडे को नया कैलेंडर इशू होता था, कितने दिन बंद रहेगा, कितने दिन खुलेगा। एक आम सब्ज़ी बेचने वाला, एक छोटी दुकान चलाने वाला भी आज खुश।
जी। जी। लेकिन सवाल यह है कि अगर आपको नौ सीटें मिली हैं, आपके लिए आरक्षित रखी गई हैं, उसमें से पहाड़ी ले जाते हैं तो स्वाभाविक सी बात है दुख तो होगा, क्योंकि अब उनको भी जी।
नहीं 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 पॉलिटिकल रिजर्वेशन के ऊपर अभी तक प्रधानमंत्री साहब की जो राय है वो गुज्जर बकरवाल्स को ही सीट्स देने की बात है, पहाड़ी के लिए कोई बात नहीं है, ये मैं आपको बात क्लियर कर दूं। और बहुत सारी चीज़ें हैं वो एक दो दिन के अंदर और क्लियर हो जाएंगी। जम्मू कश्मीर के अवाम को प्रधानमंत्री साहब का शुरू से झुकाव गुज्जर की तरफ रहा और पहाड़ी की जब उन्होंने बेचैनी देखी, पहाड़ी के जब हालात देखे तो उनकी भी डिमांड को पूरा किया गया। ये प्रधानमंत्री साहब के बड़े सोच और बड़े दिल की बात है कि वो किसी की आंखों में और किसी का दुख नहीं देख सकते।
भारतीय जनता पार्टी एक वाहिद पार्टी है जो 2014 में जब आई तो हमने पूरे देश में जो पिछड़े लोग थे, जो दबे हुए लोग थे, उनको ऊपर लाने के लिए कोशिश की गई है। मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस ने कोशिश की गई हो। अब मंडल कमीशन की बात कर लो, उस टाइम पे भी अपोजिशन के टाइम पे राजीव गांधी साहब उस चीज़ का अपोजिशन करते थे, विरोध करते थे।
विरोध कर रहे थे।
कांग्रेस के, कांग्रेस ने तो कभी इन लोगों के बारे में सोचा नहीं, हमेशा इन लोगों को दबा के रखा गया। जम्मू कश्मीर की बात करो तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इन लोगों को दबा के रखा गया। बहुत कुछ हथकंडे खेलते रहे ये लोग आपस में, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ ये एक लीग मैचेस इनके चलते थे कि तुम यहाँ संभालो हम वहाँ संभालेंगे, उस तरह से ये खेल खेला जा रहा था।
जी।
अब वो वक्त जा चुका है, इनके हाथ से पावर उस तरह से निकल चुकी है जैसे हाथ में आप रेत नहीं पकड़ सकते हो, वो कंडीशन है इन लोगों की।
जी। जी।
चाहे उसमें डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब की बात करो, चाहे और दिग्गज लीडर्स की बात करो, परेशानी इनके चेहरों पे झलकती है। आज अब आप लाइव देखिए, अभी अमित शाह साहब बोल रहे हैं इस टाइम पे और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब परेशान हैं वहाँ पे। तो क्योंकि अब जवाब देने को कुछ नहीं है। जब भारतीय जनता पार्टी का कोई लीडर आता है वो पूरे फैक्ट्स के साथ आता है, हर चीज़ें हाथ में होती हैं, उन चीज़ों के ऊपर हम बहस करते हैं, हम इधर उधर की बातें नहीं करते हैं।
जी।
इधर उधर की बातें करके लोगों को गुमराह नहीं किया जा सकता, क्योंकि अब वो टाइम आ चुका है, पब्लिक को सच्चाई का मालूम हो चुका है कि सही क्या है, गलत क्या है, किसने देश के साथ वफा की है, किसने देश के साथ गद्दारी की है, वो चीज़ें पब्लिक को मालूम हो चुकी हैं। तभी आप देखिए पिछले साढ़े नौ साल में जितनी जम्मू कश्मीर में तरक्की हुई है, डेवलपमेंट हुई है, इतने सत्तर साल में नहीं हुई। पूरे देश की बात तो आप छोड़िए, पूरा देश आज तरक्की की राह पे है। भारत देश, पूरा भारत देश का डंका पूरी दुनिया में आज की डेट में बजाया जा रहा है। ये चीज़ें ऐसे नहीं होती हैं और ये चीज़ें इन लोगों को डाइजेस्ट नहीं हो रही हैं। आने वाला जो वक्त होगा 2024 का, और बेहतर टाइम आएगा, और डेवलपमेंट होगी, और तरक्की होगी और दुनिया में भारत का नाम सबसे ऊपर होगा।
जी। लेकिन डॉक्टर साहब, दायित्व तो आप पर आएगा। जितने भी गुजर बकरवाल कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले बीजेपी में नेता हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है और इसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से फोकस है। रविंद्र रैना साहब का पूरी तरह से नज़र है, माननीय अशोक कौल जी की पूरी तरह से नज़र है और इन चीज़ों को देखा जाएगा। हमारे होम मिनिस्टर साहब अमित शाह साहब की नज़र है इन चीज़ों के ऊपर और मुझे नहीं लगता कि हम किसी को भी इधर उधर होने देंगे, सबको साथ लेके चलेंगे और एक अच्छा मैसेज आएगा।
डॉक्टर साहब, आप क्या तर्क देते हैं उनको जब गुजर कम्युनिटी के लोग आपसे सवाल जवाब करते हैं कि देखिए जी हमारा शेयर वो खा जाएंगे उनको?
देखिए, सवाल जवाब की कोई गुंजाइश नहीं है। जब सेंट्रल हाई कमांड ने सीधी चीज़ें सारी क्लियर कर दी, क्योंकि वहाँ से एकदम साफ नीयत है प्रधानमंत्री साहब की, उन्होंने कह दिया कि गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी का एक परसेंट भी शेयर किसी चीज़ में नहीं खाया जाएगा, चाहे जॉब्स हों, चाहे रिजर्वेशन हो, पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो, चाहे प्रोफेशनल कॉलेजेस की सीट्स हों, पहाड़ीज़ को जो भी परसेंटेज दी जाएगी अलग से उनके लिए सिस्टम बना के उनको दिया जाएगा, उनका इनका कोई लेना देना नहीं होगा। इसलिए घबराने की कोई बात नहीं है गुज्जर समुदाय के लोगों को, और उनको गुज्जर समुदाय लोगों को भी बड़ा दिल दिखा के पहाड़ीज़ को वेलकम करना चाहिए। जिस दिन ये अच्छा टाइम आएगा, अनाउंसमेंट होगी, उनके साथ सेलिब्रेशंस करनी चाहिए, क्योंकि जब तक हम दोनों समुदाय एक साथ नहीं चलेंगे तब तक हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अगर आपस में लड़ते रहे, एक दूसरे की टांगें खींचते रहे, तो फिर वैसा ही हालात रहेंगे जैसे सत्तर साल पहले थे।
डॉक्टर साहब, जब से ये मूव चल रहा है कि पहाड़ी ट्राइब्स को एसटी का दर्जा दिया जाएगा, तब से इनके रिश्तों में खटास आ गई है। ये अपने घरों में रिश्ते भी नहीं कर रहे हैं, पहले भी नहीं करते थे, लेकिन अब बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा खटास आ गई है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी कोई खटास नहीं है।
जी।
एक प्लेट में खाना खाया जाता है, एक ग्लास में पानी पिया जाता है, शादियों में, फंक्शनों में, ऐसी कोई बात नहीं है। हाथ से हाथ मिला के चला जाता है। ये कहने की बातें हैं। मुझे लगता है कि गुज्जर समुदाय और पहाड़ी समुदाय पहाड़ी क्षेत्रों में इकट्ठे चलते हैं तो वहाँ पे रौनक दिखती है, वहाँ पे खुशहाली दिखती है। ये सबसे बड़ी बात है।
जी, लेकिन ये आगे भी इसी तरह रहे या फिर जब या फिर सरकार पार्लियामेंट में कोई फैसला ले उसके बाद ह्यू एंड क्राई तो नहीं होगा?
हमेशा ऐसे रहेगा, हमेशा ऐसे रहेगा। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं होगा,
कोई प्रदर्शन? क्योंकि
बिल्कुल नहीं होगा विनोद जी, बिल्कुल नहीं होगा। मैंने कहा ना, आवाम समझदार है, चाहे गुज्जर कम्युनिटी की बात की जाए, चाहे पहाड़ियों की बात की जाए, कोई प्रदर्शन नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, बहुत अच्छे ढंग से सब चलता रहेगा।
जो उसका विरोध कर रहे हैं वो कौन लोग हैं?
देखिए, जो भी एक दो परसेंट लोग हैं उनका काम है विरोध करना, उनका काम है लोगों को गुमराह करना।
जी जी।
वो आज भी गुमराह कर रहे हैं, पहले भी गुमराह कर रहे थे। आपने बहुत टाइम पहले भी देखा इस तरह के एक दो परसेंट लोग होते हैं, हर कम्युनिटी में होते हैं, और उन लोगों का सबको मालूम होता है कि इनका रोल क्या है।
बेसिकली वो क्यों ऐसा कर रहे हैं?
देखिए, जब आप दूसरी अपोजिशन की पार्टियों के हाथों में खेलते हो, इस तरह के चेहरे होते हैं, वो वही लोग होते हैं और उनका काम ही होता है ये काम करना। तो उन लोगों को सभी गुज्जर कम्युनिटी के लोग भी समझते हैं और पहाड़ी भी समझते हैं।
लेकिन डॉक्टर साहब, जो नेता हैं, बड़े नेता कदावर, जो फॉर्मर मिनिस्टर है, वो इसका विरोध नहीं करते हैं। ये दूसरे सेल्फ स्टाइल लीडर्स हैं जो इसका विरोध कर रहे हैं कि पहाड़ी ट्राइब्स को आरक्षण नहीं मिलना चाहिए, एसटी का दर्जा नहीं मिलना चाहिए। इसकी वजह क्या लगती है आपको?
देखिए, इसकी मैंने आपको कहा ना, ये वो लोग होते हैं जो दूसरों के हाथों में खेलते हैं, और ये एक दो परसेंट लोग हर कम्युनिटी में होते हैं, हर जगह पे होते हैं, जम्मू कश्मीर में भी हैं, बाहर भी होंगे, हर स्टेट में होंगे। इन लोगों का यही काम होता है कि कैसे हालात ख़राब किए जाएं और अपने आप को एडवर्टाइजमेंट में लाया जाए, फ्रंट फुट पे लाया जाए। लेकिन अवाम समझदार है, वो सब कुछ समझता है कि सही क्या है, गलत क्या है।
लेकिन डॉक्टर साहब, अभी हम अमित शाह को सुन रहे थे, गृह मंत्री अमित शाह, उन्होंने भी कहा कि पिछले सत्तर सालों से इन्होंने कुछ नहीं सोचा। और जब उन्होंने रिजर्वेशन की बात की कश्मीरी विस्थापित पंडितों की और दूसरे जो ओबीसी समुदाय है या फिर पीओजे के रिफ्यूजीज के लिए एक सीट आरक्षित की गई, तब भी उन्होंने कहा था कि पिछली सरकारों ने निगलेक्ट किया है, डिप्राइव किया है।
देखिए, पिछली सरकारों ने जो कुछ किया अब उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है, सभी दोहराते हैं, बार बार कहा जाता है, और पिछली सरकारों के जो लीडर्स हैं वो समझते भी हैं इस चीज़ को, क्योंकि जब परिवार के बारे में सोचा जाए, परिवार की सियासत की जाए और परिवार को कैसे चलाना है उसके बारे में सोचा जाए, तो आप देश के बारे में ही सोच सकते हैं। ये चीज़ प्रधानमंत्री साहब ने 2014 के बाद इन अपोजिशन परिवारों को भी दिखा दी। मैं पार्टियों को नहीं कहूँगा, ये परिवार हैं, अपोजिशन के जो परिवार थे, चाहे उसमें एनसी हो, पीडीपी हो, कांग्रेस हो, और जितना नुकसान कांग्रेस ने भारत देश को पहुँचाया है पिछले सत्तर साल में, मुझे नहीं लगता किसी और पॉलिटिकल पार्टी ने की वजह से हुआ होगा। और ये परिवार समझते हैं और इस टाइम पे ये वापस भी आना चाहें सही लाइन पे नहीं आ सकते, क्योंकि जो पुरानी आदतें ख़राब पड़ी हुई हैं इन परिवारों को, वो आदतें सुधारते भी टाइम लगेगा।
डॉक्टर साहब, कहीं ऐसा ना हो, अमृतसरी हलवे का एक कहावत है, आगे वाला मिलता है पीछे वाला कुत्ता ले जाता है, ना खुदा ही मिला ना विसाले यार हुआ। ये ना हो पहाड़ियों को आप एसटी का दर्जा दे करके पहाड़ियों को तो खुश कर लें और गुजर बकरवाल समुदाय नाराज हो जाए, ना पहाड़ी वोट डाले ना वो डाले।
देखिए, मैं आपको एक चीज़ आपको गारंटी के साथ बता दूं, गुज्जर समुदाय हो चाहे पहाड़ी समुदाय के लोग हों, उन्हें मालूम है इस चीज़ का, उन्हें एहसास है इस चीज़ का कि 2014 के बाद जो चीज़ वो 70 साल से मांगते थे, उनको वोट बैंक बना के इस्तेमाल किया जाता था।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जी। जी।
और उनके हालात क्या थे, उनके रहने का तरीका क्या था। बहुत सारे परिवार, मैं कहता हूँ सेवेंटी परसेंट परिवार ऐसे होंगे जम्मू कश्मीर में जिनके घरों में वॉशरूम नहीं थे, जिनके बहनें माएँ बाहर जाती थी टॉयलेट यूज़ करने के लिए ओपन में, उनके घरों में बाथरूम बनाए गए, उनके घरों में पानी के कनेक्शन लगाए गए, उनके घरों में बिजली आई, उनके घरों में फ्री राशन आ रहा है सरकार की तरफ से, उनको आयुष्मान कार्ड दिए गए, उनके बच्चों की एडमिशन्स का सिस्टम के बारे में सोचा गया, उनको प्रोफेशनल कॉलेजेस में कैसे पहुँचाना है, कैसे अपलिफ्ट करना है इन लोगों को। ये चीज़ें सत्तर दो हज़ार चौदह के बाद सोची गई। सोची किसने? माननीय प्रधानमंत्री साहब ने। प्रधानमंत्री साहब की सोच जो ज़मीनी सतह पे एक आम इंसान है उसके बारे में वो सोचते हैं। जब रात को भी वो खाना खा रहे होते हैं तो वो देखते हैं, सोच रहे होते हैं कि देश की जनता, देश के गरीब इस टाइम पे कैसे हैं। तो ये सारी जो स्कीम्स थी, पॉलिसीज़ थी, कैसे खाना देना है, कोविड के टाइम से बहुत कुछ सोचा गया, बहुत कुछ चीज़ें की, वो चीज़ें आज भी इम्प्लीमेंट हैं, चल रही हैं पूरे देश के अंदर। तो ये प्रधानमंत्री साहब की सोच को हम सलूट करते हैं। और ये लोग जानते हैं कि इतने साल जो लोग वादे करते रहे, हम उसकी बातें सुने, लेकिन जो इंसान जो चीज़ कहता है वो उसको पूरी करता है या उसकी बात सुनी जाए। तो इसलिए फ़र्क साफ ज़ाहिर है। तीन राज्यों के चुनाव की बात आप देख लो, रिजल्ट की बात देख लो, 2024 की बात आप देख लीजिएगा, चाहे जम्मू कश्मीर हो, पूरा भारत देश हो, बहुत कुछ बदलने वाला है और आने वाला वक्त भारत देश के लिए अच्छा होगा, जम्मू कश्मीर के लिए अच्छा होगा, ये गारंटी की बात है।
डॉक्टर साहब, इस मूव के बाद पहाड़ी ट्राइब्स ने एक ऐसी परसेप्शन बनाई है कि गुजर और बकरवालों में भी कन्फ्लिक्ट पैदा हो गई है। बकरवाल कहते हैं कि हम कुंबे पे कुंबे लेकर के चढ़ते हैं, वापस आते हैं जानवरों को लेकर के, ये गुज्जर समुदाय शहरों में रह करके आरक्षण ले रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, देखिए, जहाँ तक बकरवाल समुदाय की बात आती है, गुज्जर समुदाय की बात आती है, सभी एक समान हैं। उनके बारे में आपने देखा फॉरेस्ट एक्ट पहले उनको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए बहुत प्रॉब्लम्स होती थी, दस जगह से परमिशन लेनी पड़ती थी। अब तो यहाँ तक भी अरेंजमेंट कर दिए गए सरकार की तरफ से कि उनके माल मवेशियों को ट्रकों में लोड करके भी पहुँचाया जाए। अब आपको सड़कों पे चलते भी नहीं दिखते। ये चीज़ें, ये कहनी आसान है, करनी मुश्किल है सरकार के लिए। वहाँ तक सरकार ने कदम उठाए और आज की डेट में एडमिनिस्ट्रेशन का बड़ा फोकस रहता है हमारे बकरवाल समुदाय के ऊपर कि इनको कहीं रास्ते में प्रॉब्लम ना आए, कहीं तकलीफ़ ना आए। वेटनरी डॉक्टर इनके कैंप्स में जाते हैं जहाँ जहाँ ये जाते हैं, क्योंकि ट्राइबल्स हैं। आज ये उधमपुर में होंगे, कल सौ किलोमीटर आगे चले गए होंगे, क्योंकि इन्होंने मूव करते रहना होता है। तो इनके बच्चों को एजुकेशन कैसे देनी है, कैसे इनके बच्चों को मोबाइल स्कूल्स में, मोबाइल हॉस्पिटल्स, तो ये चीज़ें 2014 के बाद जो इम्प्लीमेंट हुई हैं, जो एक नई चीज़ें सामने आना शुरू हुई। पहले भी ये लोग वादे बड़े करते थे, बहुत सारी बातें की जाती थी और गुमराह किया जाता था इन लोगों को। अब वो चीज़ें नहीं हो रही हैं और मुझे नहीं लगता कि चाहे बकरवाल समुदाय हो, चाहे गुज्जर समुदाय हो, चाहे पहाड़ी पहाड़ी समुदाय के लोग हों, ऐसी चीज़ें इनके दिमाग में आएंगी, क्योंकि जो नई जनरेशन है वो पढ़ रही है, आगे आ रही है। आज के टाइम में आप जम्मू कश्मीर में कहीं पे भी जाओ, अगर आपको कहीं पे डॉक्टर नज़र आते हैं, कहीं पे ऑफिसर नज़र आते हैं, तो यहाँ वो गुज्जर समुदाय के होते हैं या पहाड़ी के होते हैं। इन्हीं के बच्चे पढ़ रहे हैं, इन्हीं के बच्चे मेहनत कर रहे हैं और प्रधानमंत्री साहब का हाथ और दुआएं अगर इस दोनों कम्युनिटीज़ के साथ रही, आने वाला टाइम बहुत ब्राइट है दोनों कम्युनिटीज़ का। आने वाला फ्यूचर में ये बच्चे और आगे तरक्की करेंगे, ये कम्युनिटीज़ और तरक्की करेंगी।
डॉक्टर साहब, जो शहरों में रहते हैं या अच्छी जगह वेल ऑफ है, उनके बच्चों का कंपटीशन क्या उनके साथ हो सकता है? जो लोग माल मवेशी लेकर के जाते हैं पहाड़ों पर, फिर गर्मियों में वापस आते हैं, सर्दियों में वापस आते हैं।
देखिए, इस इसके ऊपर भी मैं कहता हूँ आने वाले टाइम पे इसके ऊपर भी फोकस करना पड़ेगा। बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि इसमें ये देखना पड़ेगा सरकार को कोई ऐसा सिस्टम बनाना पड़ेगा कि एक परिवार में इसका बेनिफिट एक बार ही लिया जाए, बार बार ना लिया जाए।
जी जी।
ठीक है, जब किसी के पेरेंट्स अगर इस कम्युनिटी का बेनिफिट लेते हैं, इस कैटेगरी का बेनिफिट लेते हैं, तो ज़रूरी नहीं है फिर आगे उनके बच्चों को दिया जाए, क्योंकि ये चीज़ें उनके लिए होनी चाहिए जिनको हमने ऊपर लेके आना है।
जी जी।
तो ये चीज़ें, इन चीज़ों में बदलाव करने की ज़रूरत है।
डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल, वाकई में आपको लगता है कि कोई ह्यू एंड क्राई नहीं होगा?
बिल्कुल नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट।
अगर हो गया, अगर हो गया तो फिर मैं आपका इंटरव्यू करूंगा। क्या आपने जी
देखिए, बिल्कुल नहीं होगा। एक दो परसेंट है हालात ख़राब करने के लिए, लोगों को गुमराह करने के लिए इस तरह के हथकंडे अपनाएंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, हमारी हाईकमांड की तरफ से, रविंद्र रैना साहब हों, अशोक कौल जी हों, उन्होंने पहले भी दो तीन बार इन चीज़ों के ऊपर बड़ा सीरियस नोट लिया है, मीटिंग्स हुई हैं और मुझे लगता है उन चीज़ों के ऊपर हम इम्प्लीमेंट करेंगे। पब्लिक के बीच में रहा जाएगा, हमारे जो मेन लीडर्स हैं वो इन चीज़ों को हैंडल करेंगे और ऐसी चीज़ें नहीं होने दी जाएंगी।
डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
शुक्रिया।
तो दर्शकों, बने रहिए देश दुनिया की खबरों के लिए और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।